Electrostatics 2, इधर देख, Electrostatics 2 पहली बात, बात नहीं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 1 वो वाला चैप्टर है जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 1 वो चैप्टर था जिसमें मैकेनिक्स इन्वॉल्व थी। क्या थी? Electrostatics 2 समझने के लिए ये चाहिए। आज तो खैर बहुत बेसिक है, वेरी बेसिक लेक्चर अपने सामने निकल के आएगा, बट याद रखना कि Electrostatics 2 में कुछ पुराने से linked, it's entirely new chapter, और ये आसान चैप्टर क्योंकि आपने इसको देखा, इसमें पढ़ेंगे कंडक्टर्स, अच्छे अच्छे में प्राण निकल जाते हैं कंडक्टर्स में, इसलिए मत सोचे चलना कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 1 या ऑप्टिक्स जितना वो आसान होगा, इतना आसान नहीं है। It's a very very good chapter. इसके लिए कल, आज का लेक्चर नहीं, आज का तो सिंपल होगा बहुत, आज के भी लेक्चर होगा तो नई नई चीजें आएंगी, तो आपको चीजें रटनी भी होंगी और समझनी भी होंगी। Electrostatics 2 खैर बहुत ज्यादा कहानी नहीं सुनाते, अपन काम की बात करते हैं। Electrostatics 2 में बेसिकली अपने को पढ़ना है गॉस लॉ। क्या पढ़ना है? सुना है क्या कभी? Major content of electrostatics 2 is Gauss law. हम जल्दी से रिवाइज, आ जाओ, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, आ जाओ। खैर बहुत बढ़िया। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि मेरी बीवी मायके चली गई है, तो मैं आजकल बहुत फ्री हूं, मन नहीं भटकाना, पढ़ाई करते हैं तो। हाँ मैं अच्छा, आजकल जो मेरी इच्छा होती है टीवी का रिमोट मेरे हाथ में होता है, आराम से मैं यार एक तो पता तुम लोग ऑटो टेम्पो वाले लगते हो मुझे सब, यूपी बिहार से आए हो साले सब। अरे मैंने बताया था पहली बार मैं यूपी में पिक्चर देखने गया था, मैं बनारस IT बता रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, IT Varanasi में सबसे पहले गया तो पिक्चर देखने गया, पूरी ब्रांच 26 की 26, पता नहीं कोई से गए थे, मर्डर 2 गए होंगे, वो देखने गए थे LOC, मजा नहीं, वो देखने गए थे 26 पूरी हमारी ब्रांच 26 26 26 गए, और साला टिकट लेके खड़े हो गए। ठीक, अब जैसे ही साला थोड़ी देर में देखा गेट खुला और सब पागलों की तरह भाग रहे हैं। मैंने कहा यार ये क्या हुआ, सब पागलों की तरह भाग क्यों रहे हैं? बोला भाई साहब यहाँ पे टिकट पे सीट नंबर नहीं होता, जहां मिल जाए वहीं बैठना पड़ता है। ऐसा ही होता है क्या? हाँ ठीक ठीक। तो Electrostatics 2 क्या चीज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स? बहुत बातें करते हो यार, तुम्हें पता है जब मास्टर बात ना साले भटका देते हो। हाँ पढ़ाई करते हैं, कंसंट्रेट।
इलेक्ट्रोस्टैटिक 2 तो बेसिकली चैप्टर रिलेटेड है, हमें इसमें बेसिकली पढ़ना है गॉस लॉ। अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 1 की बात करें तो हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 1 में क्या क्या पढ़ा? हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 1 में सबसे पहले पढ़ा कूलम्स लॉ। क्या पढ़ा? 2 3 4 लेक्चर उसमें बहुत सारे सवाल करे, सर्कुलर मोशन से मिलाया, इससे मिलाया, ये करा वो करा, बहुत सारी चीजें उसमें करी अपन ने। किसमें? इलेक्ट्रोस्टैटिक 2 1 में कूलम्स लॉ पढ़ा। फिर कूलम्स लॉ के बाद अपन इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्सेस पढ़ी, इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ी, याद है भूल गया? इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ी, इलेक्ट्रिक फील्ड के डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट्स पढ़े, electric field due to wire, electric field due to ring, electric field due to disc, याद है कि भूल गया? फिर अपने 12th के 11 के पोर्शन को मिलाते हुए अपन ने उसके पोटेंशियल एनर्जी पढ़ी, याद है कि भूल गया? ई और वी में रिलेशन पढ़ा, ई और वी में रिलेशन पढ़ा, अपन ने इक्विपोटेंशियल सरफेसेस पढ़ी, फिर अपन ने पढ़ा डाइपोल। क्या पढ़ा? ये पूरा सेगमेंट इलेक्ट्रोस्टैटिक 1 था। इलेक्ट्रोस्टैटिक 2 में अपन पढ़ेंगे गॉस लॉ। क्या पढ़ेंगे? गॉस लॉ, उसकी एप्लीकेशन, कंडक्टर्स, कंडक्टर्स के बाद और भी बहुत सारी चीजें आएंगी जो मैं आपको अलग अलग बताऊंगा, बट ये वाला चैप्टर बिल्कुल नए टाइप का होगा। खैर, इलेक्ट्रोस्टैटिक 2 में सबसे पहली बात जो अपने को पढ़नी होगी वो होगी basically electric lines of forces. क्या होंगी इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ, पर इनकी डेफिनेशन तो मैं पढ़ चुका हूं, electric lines of forces. Electric lines of forces के बारे में अपन जो प्रॉपर्टीज है वो सारी सारी जानते हैं। Electric field lines originate from, revise कर रहे हैं, रिवाइज क्योंकि ये काम आएगा। Electric lines of forces originate from positive और टर्मिनेट ऑन नेगेटिव और, पक्की बात। क्या उसमें टेंजेंट डालने तो किसी डायरेक्शन मिलेगी? क्या फोर्स और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों की मिलेगी? हाँ ना बोलना पड़ेगा यार। क्या इसीलिए इसको इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस बोलते हैं? क्या बोलते हैं इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस? दो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कभी भी एक दूसरे को कट, क्योंकि अगर कट करेगी तो क्या एक ही जगह पे दो टेंजेंट डायरेक्शन होगी? Electric field line represent net electric field. कौन सी? क्या electric field line close loop में एग्जिस्ट करती है? वो क्लोज लूप में एग्जिस्ट क्योंकि electric force is a conservative force. सोच लो, जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन डेंसिटी ज्यादा वहां पे electric field intensity and vice versa. क्या बात क्लियर है? Number of lines originating and terminating is directly proportional to magnitude of. मान लो एक कुलम से मानू 4 लाइन तो 2 कुलम से, पक्की बात। ये प्रॉपर्टीज यहां काम आएंगी। प्रॉपर्टीज में फिर और कुछ एडिशन होगा जब अपन कंडक्टर्स जोड़ेंगे। क्या जोड़ेंगे? खैर, इस चैप्टर का रियलिटी में सबसे पहला टॉपिक है फ्लक्स। क्या चीज? लक्स नहीं, फ्लक्स। क्या चीज? फ्लक्स। फ्लक्स, फ्लक्स पढ़ेंगे अपन। अच्छा एक बात और बताता हूं, जो भी पढ़ा रहा हूं ना बिल्कुल अभी आज अपन पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक फ्लक्स। क्या पढ़ेंगे? डिट्टो सेम पढ़ेंगे ईएमआई में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। वहां कहलाएगा मैग्नेटिक फ्लक्स। क्या कहलाएगा? मैग्नेटिक फ्लक्स पढ़ाने वाला हूं, उसमें 3 दिन पहले से चिल्लाना चालू कर दूंगा, पढ़ के आइयो, पढ़ के आइयो, पढ़ के आइयो, पढ़ के आइयो। और अगर आज 1 घंटे में जो पढ़ाऊंगा उस समय 10 मिनट में पढ़ाऊंगा। इसलिए याद रखना जो अभी पढ़ा रहा हूं इलेक्ट्रिक फ्लक्स वो बाद में किस नाम से आएगा। खैर, असलियत में इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो अपने को पढ़ना है अभी आगे, उसमें सबसे ज्यादा चीज यूज आएगी एरिया। क्या चीज? तो मैं थोड़ी सी चर्चा एरिया पे करूंगा। ये गणित का पार्ट है। ये गणित का पार्ट असलियत में वेक्टर 3D एक चैप्टर है आपके मैथमेटिक्स में जब सिखाया जाएगा। तो असलियत में मैं जो आपको चीज पढ़ा रहा हूं वो आगे के पढ़ाने के लिए यहां से लिंक कर रहा हूं। इसे हम बोलते हैं चर्चा ऑन एरिया वेक्टर। चर्चा ऑन, पहले तो एरिया वेक्टर है स्केलर।
एरिया वेक्टर है स्केलर? वेक्टर है स्केलर? सोच लो, वेक्टर है स्केलर? वेक्टर है। Area is a vector quantity. घूसा मारूंगा कुंड में गिरोगे भैंसों के साथ, भैंसों के साथ। कैसे वेक्टर है? अरे वेक्टर क्वांटिटी होती है, ए बी क्रॉस ए सी। हाँ याद करो। इसलिए तुमने पता क्या पढ़ा था, सुन, मान लो कोई आपसे बोला जाए के स्क्वायर है, क्या ये आई कैप, ये जे कैप। अच्छा तुम्हें पता नहीं है कि एरिया वेक्टर होता है ये? अरे भगवान, अबे पूरा वेक्टर 3D में एरिया ही तो पढ़ोगे। अच्छा ठीक है, मैं बता रहा हूं ना, लड़की हो रहे लड़ने लगते हो, लड़ने आए कि साले हंस रहा है साले चिंपांजी। एक 3 और 4, 3 और एरिया कितना 12, एरिया कितना? असलियत में 12 मैग्नीट्यूड है। 12 क्या है? एरिया वेक्टर डिफाइन कैसे करेगा मैं बता रहा हूं। पहली बात, मान लो कि एरिया नॉर्मल लाइफ में हमें जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए हम उसे अभी तक आप स्केलर ही समझते हैं, बट असलियत में एरिया वेक्टर क्वांटिटी होती है। क्या होती है? It's a vector quantity. Area कोई स्केलर क्वांटिटी नहीं होती है। क्या ठीक? तो 3 और 4। अब रियलिटी में अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो मान लो ये ए साइड, ये बी साइड, ये सी साइड, ये डी साइड, इसके एरिया वेक्टर की बात करेंगे तो उसका मैग्नीट्यूड 12 होगा, इसमें कोई शक वाली बात। डायरेक्शन किधर होगी? I cap, J cap, K cap. K cap क्या होगी? मान लो ऐसे एरिया है, ये सरफेस है, तो एरिया वेक्टर किधर होगा? या तो ऊपर, यानी कि परपेंडिकुलर टू the plane. यार आवाज नहीं, हाँ ना बोले। एरिया वेक्टर, पहले तो एरिया is vector और स्केलर, मैं बता रहा हूं आपको याद रखना है, एरिया is vector और स्केलर, वेक्टर क्वांटिटी, कोई शक वाली बात कई जगह आएगी, जब आप करंट डेंसिटी पढ़ोगे तब भी आएगा, अभी अपन मैग्नेटिज्म पढ़ेंगे, फ्लक्स पढ़ोगे तब भी आएगा, यहाँ पे तो आना ही है जिसलिए पढ़ा रहा हूं, इसलिए मेरे को पता है कि बच्चों को नहीं पता होता, इसलिए छोटी छोटी बातें एरिया के बारे में बता रहा हूं। एरिया वेक्टर है कि स्केलर? अब भाई वेक्टर है तो मैग्नीट्यूड निकालना तो मुझे आता है, सर्कल का पाई आर स्क्वायर, अगर मैं इसकी बात करूं तो एल इंटू बी, कोई बुराई वाली बात, वो सब मुझे आता है, पर मुझे डायरेक्शन नहीं पता। तो क्या क्या रटना है एरिया वेक्टर के बारे में, ध्यान सुनो। एरिया वेक्टर क्वांटिटी यानी कि डायरेक्शन चाहिए। डायरेक्शन के बारे में अगर बात करें, मान लो ये सरफेस है, क्या ये? यार आवाज नहीं है, क्या ये? मान लो कि सरफेस है, इस सरफेस के इधर वाली direction perpendicular to the surface, वो कहलाएगी एरिया वेक्टर। क्या कहलाएगी? अब ये बताओ कि एरिया वेक्टर अगर कहलाएगी, क्या कहलाएगी? एरिया वेक्टर, तो ऊपर वाली कि नीचे वाली? दोनों कहलाएगी, कोई सी भी ले सकते हो। बट मान लो कि इस बालिका ने इस एरिया की वेक्टर की डायरेक्शन ऊपर ले ली, तो फिर पूरे सवाल में ये ऊपर क्या मानेगी? पॉजिटिव, और नीचे पूरे सवाल में फिर ये चेंज। मान लो इसने नीचे मान ली तो ये भी पूरे सवाल में चेंज। एट the end जब दोनों का रिजल्ट आएगा तो दोनों का मतलब सेम होगा, इसमें कोई शक वाली बात, ये बात क्लैरिटी होगी। हम क्या बोलते हैं वो मैं आपको समझाता हूं। जैसे मान लो इस एरिया वेक्टर की बात करें तो हम इस एरिया वेक्टर को दो तरीके से लिख सकते हैं। कैसे? एरिया वेक्टर बराबर 12 के कैप या एरिया वेक्टर बराबर 12 माइनस 12 k cap, both are correct. But अगर आपने एक सवाल में इसे पॉजिटिव मान लिया तो फिर उसी सवाल में दोबारा चेंज करोगे, बस ये याद रखना है। क्या समझाया गया मैं आपको बताता हूं कि एक और चीज बताता हूं फिर आपको क्लियरिटी। मान लो कि ऐसे आपकी रिंग है या डिस्क है, क्लियर, ऐसे वो यहां पर i cap j cap k cap, बोलो इसका एरिया वेक्टर, एरिया वेक्टर क्या लिखूंगा बोल, pi r square j cap या माइनस जे, क्या दोनों लिख सकते हैं यार? Pi r square j cap, area pi r square. और क्या बोला गया कि direction of area vector is perpendicular to the surface. अगर हमने डिस्क ऐसे रख दी तो या तो ऊपर होगी या फिर, मैंने गड़बड़ तो नहीं करी, हाँ ना बोलना पड़ेगा, पक्की बात। तो यानी कि लिखा जाएगा pi r square j cap, pi r square या फिर pi r square minus j, दोनों आंसर सही है। असली में क्या बच्चे को सीखना चाहिए वो मैं आपको बताता हूं ध्यान से। क्या बच्चे को सीखना चाहिए मैं आपको अच्छे से बताता हूं। बच्चे को सीखना चाहिए कि area is a vector quantity, direction of area vector is perpendicular to the surface. पर बच्चा बोलेगा सर दो हो सकती हैं, इन्हें बोला जाता है ओपन सरफेसेस। क्या बोला जाता है? For open surfaces consider any one of the perpendicular direction as area vector direction and stick to it for the whole life, and stick to it for the या whole question, not for whole life. अरे यार हाँ ना बोल। फॉर ओपन सरफेसेस, फॉर सो रहे हो तुम लोग, ओपन सरफेस मतलब बताता हूं क्या, जैसे rectangle, square, disc, triangular type की शेप, ये सब कैसी सरफेसेस हैं? तो सब क्लोज्ड कौन होती है वो भी बताता हूं। स्फीयर, क्यूब, बोल चमका, पैरेललोपिपेड, ट्रेपेजियम ओपन सरफेस है। ट्रेपेजियम कैसी सरफेस है? ये कैसी सरफेस है? ये सर्कल है, स्फीयर है? हाँ कंफ्यूज मत हो जाना। ये सब कहलाती है क्लोज सरफेस। क्या कहलाती है? और ये ओपन, क्या ओपन क्लोज में अंतर समझ में आया? तो जो ओपन सरफेसेस होती हैं उनका एरिया वेक्टर की डायरेक्शन हमेशा परपेंडिकुलर टू the surface होता है। कैसे होता है? Perpendicular to the surface, it is perpendicular to the surface. And कोई भी एक डायरेक्शन को एरिया वेक्टर मान लो, कोई भी एक डायरेक्शन को एरिया वेक्टर मान लो और उसको ही स्टिक करो पूरे सवाल के लिए। For open surfaces consider one direction, one perpendicular direction as area vector direction and stick to it for the whole problem, not for whole. ऐसे मत देख, समझने का नहीं रटने का ये सब। जैसे मुझे याद है आपको याद होना। पहली बात, एरिया वेक्टर स्केलर, क्या उसके वेक्टर की direction perpendicular to the surface होती है? अगर ओपन सरफेस है तो क्या डायरेक्शन को चूज कर सकते हैं? Stick to it for the whole problem, not for whole. क्या मेरी बात क्लियर है? फॉर क्लोज सरफेसेस, कौन सी सरफेसेस? फॉर क्लोज सरफेसेस, बिल्कुल याद होना चाहिए ऐसे ऐसे, क्योंकि मैग्नेटिज्म में भी बिल्कुल ऐसा ही होगा। For close surfaces consider outward normal. क्या चीज? आउटवर्ड नॉर्मल, जैसे कि ये, इन्हें एन कैप से डिनोट करते हैं। Outward normal हो रहा? Consider outward normal as area vector direction. मतलब यूं देखो तो स्फीयर में मैं दो डायरेक्शन ले सकता हूं, बाहर की तरफ भी और, पर कभी भी अंदर नहीं लेते हैं। कहां लेते हैं? याद रखें, for close surfaces consider outward normal as area vector. इसमें कहां लेंगे बोलना? इसकी कहां लूं? राइट लेफ्ट, इसकी, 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 बोलो क्लियर है क्या? For open surfaces consider outward normal as, so for open surfaces consider one perpendicular direction as the area vector direction and stick to it for the whole problem, not for whole. For closed surfaces consider outward normal, ये कहलाता है outward normal. Consider outward normal as area vector direction. कोई शक वाली बात मुझे लगा नहीं तुम्हें आया, हाँ ना बोल, कोई दिक्कत वाली बात। एरिया वेक्टर के बारे में फिर से छोटी छोटी बातें जल्दी से कर लेते हैं। एरिया वेक्टर स्केलर के direction perpendicular to the surface होती है, पक्की बात। For open surfaces consider one perpendicular direction as area vector direction and stick to it for the whole problem, not for whole life. For close surfaces consider outward normal as a area vector direction. क्या यहां तक की बात याद रहेगी? जैसे मुझे याद है आपको याद होनी। जो बोर्ड पर लिखा हुआ लिख, लिख एरिया, चर्चा ऑन एरिया वेक्टर, लिख चर्चा ऑन एरिया, ऐसे लिख ले बस, फिर मैं लिखाता जाता हूं सब कुछ। लिख चर्चा ऑन एरिया, चर्चा ऑन एरिया। और आंटी how are you, uncle मजे में? पता नहीं, मतलब है तो सही। इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर एरिया लिखो, जल्दी लिखो। Important point for area, important points for area लिखो, important points for area. Area is a vector quantity, लिखो area is a vector quantity, लिखो area is a vector quantity. Next लिखो, पहला लिख लिया अपन ने area is a vector quantity. Next लिखो, नेक्स्ट लिखो, direction of area vector is always perpendicular to the surface. Direction of area vector is always perpendicular to the surface. Direction of area vector is always perpendicular to the surface. Next लिखो, Direction of area vector is always perpendicular to the surface. Next लिखो, for open surfaces, for open surfaces bracket में लिखो square plate, triangular plate, rectangular plate, एक दो एग्जांपल लिख लो etcetera. For open surfaces bracket में लिख लो triangular plate, square plate etcetera, bracket close. Consider one perpendicular direction, consider one perpendicular direction as area vector direction, consider one perpendicular direction as area vector direction and stick to it for the whole problem, and stick to it for the whole problem, not for whole life. Stick to it for the whole problem, बस इतना ही बोलो, not for whole life मत लिखो, ये टाइम पास है। And stick to it for the whole problem. Next लिखो, for closed surfaces, for closed surfaces, for closed surfaces consider outward normal. For closed surfaces consider outward normal as area vector direction. Consider outward normal as area vector direction. अब पता कभी कभी किस प्रकार की तकलीफ आती है वो बताता हूं मैं तेरे को। देख सुन, तू ट्राई करना अपने हिसाब से, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उनको लिखा जाता है। मान लो ये XYZ axis है, ठीक, सिंपल ही थोड़ा सा अलग XYZ। इसमें जो स्क्वायर प्लेट है ना वो ऐसे रखी हुई है, समझ आया कैसे रखी हुई है 3D में? आया ही नहीं यार। स्क्वायर प्लेट ले लो, रेक्टेंगुलर प्लेट ले लेते हैं, चलो ठीक। अब हुआ क्या कि ये जो एंगल है एक्स एक्सिस से जो इस प्लेन ने बनाया हुआ है वो मान लो 37 डिग्री है। कितना है? 37 डिग्री, कोई शक वाली बात? ओके। और ये जो साइड है स्क्वायर ही ले लेते हैं अपन, चलो स्क्वायर ले लेते हैं, ऑफ साइड 5 मीटर। अब तुझसे पूछूं उसका एरिया वेक्टर लिखो, i cap j cap k cap में क्या लिखो? Area vector. अरे इसका एरिया है नहीं, i cap j cap k cap ये मिक्सचर में आएगा, आएगा ना? लिख के बताओ, इमेजिन करो। अरे एरिया वेक्टर आएगा ना, एरिया वेक्टर मतलब i cap j cap k cap. मैंने अब आपसे पूछा बताओ इसका एरिया वेक्टर लिखो, स्क्वायर ले लिया, साइड 5 मीटर ले ली। असलियत में थोड़ी सी गणित सिखा रहा हूं मैं आपको, सुन। अरे बात नहीं, मैं आपको गणित सिखाता हूं क्या चीज, सुन। मान लो कोई स्क्वायर है या कोई भी रेक्टेंगल है, उसका एरिया वेक्टर कैसे लिखा जाता है आपको बताता हूं। मान लो ये AB, ये CD, clear. मान लो कि ये लेंथ है ए, ये लेंथ है बी। अगर एरिया के मैग्नीट्यूड की बात करूं तो कितना है, पर मेरे को डायरेक्शन में चाहिए। अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो रियलिटी में direction of area vector is perpendicular to the surface, yes और नो। मैं कॉमन तरीका बता रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा ये सवाल आप कॉमन सेंस से नहीं कर सकते थे, कर सकते थे, बट मैं गणित वाला तरीका बता रहा हूं। कौन सा बता रहा हूं? गणित वाला तरीका बता रहा हूं जो कि हमेशा काम करेगा, आपको पता होना चाहिए। हालांकि गणित में बहुत सिखाया जाएगा, हो सकता है कईयों को आता भी हो। ए और बी, अब इसका मैग्नीट्यूड ए बी हुआ, कितना हुआ? A B. मुझे इसके मतलब मैग्नीट्यूड तो ए बी हो गया, बिल्कुल ठीक है एरिया वेक्टर का, बट डायरेक्शन या तो बाहर है या फिर, मतलब मैं क्या लिख सकता हूं सोच, अगर तो बहुत लॉजिकली सोचे तो ए बी को एक वेक्टर मान लो। मैं तुझसे एक चीज पूछूं कि A B vector cross AD vector का मैग्नीट्यूड क्या होगा? A B vector cross AD का मैग्नीट्यूड क्या होगा? A B. अरे ए बी एडी में कितना एंगल है, क्या है? मतलब क्या ये मैग्नीट्यूड ऑफ एरिया वेक्टर है? नहीं आया, अरे यार। अच्छा मैं बताऊं, ए बी क्रॉस एडी की डायरेक्शन किधर है? क्रॉस प्रोडक्ट थोड़ा तो आता है ना। हाँ चलाओ, ए बी क्रॉस एडी करो, किधर है, किधर है, अरे किधर है? हाँ सोच, इस चीज का मैग्नीट्यूड क्या एरिया के बराबर है और डायरेक्शन किधर है? अरे बाहर ही तो एरिया वेक्टर की भी डायरेक्शन है। अरे यार हाँ, मैं AB vector cross AD vector भी लिख सकता था, और क्या AD vector cross AB vector भी लिख सकता था। अगर एडी क्रॉस एबी लिखता तब भी क्या एरिया वेक्टर अंदर आता? मतलब असलियत में जो गणित का फॉर्मूला है वो ये है कि किसी भी रेक्टेंगल या स्क्वायर की कभी भी एरिया वेक्टर चाहिए तो दो साइड का क्रॉस प्रोडक्ट ले लो, दो साइड का क्या ले लो, डल रिस्पॉन्स, क्या ले लो, क्या ले लो, सिंपल, हमेशा आंसर आता है, बोल आ रहा है नहीं आ रहा। इन चीजों को यहां अप्लाई करा जाता है। कई लोगों ने लॉजिक से भी करा होगा कि एरिया 25 ऐसे, ये 37 डिग्री बना रहा है तो इधर ऐसे कराया क्या, उसमें इमेजिनेशन ज्यादा है, वो हमेशा काम करेगी ये जरूरी, इसलिए कॉमन सेंस वाला सॉल्यूशन सुने, ये वाला। अरे यार क्या मेरी बात चमक रही है कुछ कुछ? किसी भी स्क्वायर का एरिया वेक्टर कैसे लिखा जाता है? AB cross AD, AB cross AB cross, basically दो साइडों का क्रॉस प्रोडक्ट, दो साइडों का, सिंपल लॉजिक। ठीक, इधर देखते हैं अब कोऑर्डिनेट लिखते हैं, कौन सी खास बात देखिए यहाँ पे ए बी सी डी, ए का कोऑर्डिनेट, अच्छा डी का कोऑर्डिनेट, 0, 5, 0, मतलब एडी वेक्टर कितना हुआ? 5j cap. अरे यार कितना हुआ, कितना हुआ? ओके, बी का कोऑर्डिनेट देखिए 5 है, 5 का इधर कंपोनेंट 5 cos 30 कितना, कितना एक्स कंपोनेंट कितना, सोच ले, आना बोल, Y Y Y Y Y Y Z Z, okay नहीं आया, नहीं आया, अरे आया नहीं आया यार। ए बी वेक्टर कितना? 4i cap plus 3, 4i cap plus 3। अब आ गए, हाँ ना बोले यार, 4i cap plus 3, okay. तो अपन लगा एडी वेक्टर बराबर 5j cap, AB vector बराबर 4i cap plus 3k cap. अब ध्यान से देखो तो एरिया वेक्टर निकालने के लिए मुझे एबी क्रॉस एडी तो करना है, क्या करना है? AB cross AD. लो भैया एरिया वेक्टर लिख लेते हैं जैसा सर ने सिखाया, ध्यान देखो AB cross AD, AB कितना? 4i cap plus 3k cap cross 5j cap. What is I cross J? What is I cross J? सोच लो, हाँ ना बोल, 4 5 जा 20 k cap, k cross J, I minus I, I minus I, सोच ले 15 59। कई लोगों ने इमेजिनेशन से करा होगा, पर हो सकता है गलती कर दी हो, नहीं करी तो बहुत बढ़िया बात, पर हो सकता है कि गलती कर दी हो। पर ये जो मेथड है ये फुल प्रूफ है। एक मिनट, मुझे आपको क्या सिखाना था? AB cross AD सवाल सिखाने का पर्पस था। अब कोई भी ट्रायंगल बना लो, स्क्वायर बना लो, एक और सवाल ऐसा कराऊं या कंसेप्ट समझ आ गया? बाकी तो प्रैक्टिस है, बाकी तो वेक्टर फॉर्म सिखानी थी मेरे को, आपको जो सिखा दी। पहले था जो बोला चमका, should I take same type of illustration? तो बोलता तो भी नहीं लेता, उतार ले हमारा। ये एरिया वेक्टर की कहानी थी जो जनरल फिजिक्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 2 नहीं है ये। एरिया वेक्टर के बारे में पता होना चाहिए, जल्दी से रिवाइज करते हैं। एरिया वेक्टर स्केलर, यही क्लास में रिवाइज करा करो, इसलिए इतना टाइम देता हूं। एरिया वेक्टर स्केलर, अच्छा, direction is perpendicular to, for open surface consider one direction as area vector direction and restricted for the whole, पक्की बात। फॉर क्लोज सरफेसेस कहां लेते हैं? अगर कभी वो 3D में भी आ जाएगा तो भी क्या मुझे लिखना आता है? कोई बुराई? This is the basic ज्ञान फॉर एरिया वेक्टर। मैं नहीं कहता कि एरिया वेक्टर पूरा पढ़ लिया आपने, बट एक बेसिक ज्ञान जो फिजिक्स में रिक्वायर्ड है, किसमें रिक्वायर्ड है वो ये है। रियलिटी में जो हमें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 2 में पढ़ना है वो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। क्या पढ़ना है? अब हेडिंग डालो इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इधर सुन, इधर देख, वैसे किताबों में आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक 1 इलेक्ट्रोस्टैटिक 2 कोई दो चैप्टर नजर नहीं आएंगे, अपन ने थोड़े बड़े हैं इसलिए अपन उसको बाइफर्केट करा हुआ, it's a single chapter. इधर देख, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, एक्चुअली मैं आपको बताता हूं थोड़ी सी, तो मैं अगर थोड़ी सी अक्कल हो तो फील कराऊं क्या, कर पाओगे क्या? बहुत कम लोगों की आवाज आई, थोड़ी फील कराता हूं, कोशिश करना, हालांकि अभी मेरे जितनी नहीं आएगी तुम्हें। एक बात बताऊं सुन, असलियत में पता है पूरी, आप सुनो <laughs> मजा नहीं आया, मजे लेने आए हैं यार। तो जो <laughs> क्या है, जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है असलियत में इलेक्ट्रिक फील्ड, ये देखो गांव की आदत गई नहीं ना, गर्मी, पंखा चालू हो जाता है यार। Electric flux, actually electric flux क्या है कि मैं आपको बताऊं तो रियलिटी में सारा खेल एनर्जी का है। थोड़ी सी फील करना, देख मुझे इसलिए ज्यादा आती है, I feel आएगी क्योंकि मेरे को आगे का सब कुछ याद है, तुम्हें नहीं आएगी मुझे अच्छे से पता है, पर थोड़ी सी कोशिश करते हैं, है ना। असलियत में everything is made up of electric field and magnetic field, जो हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में। हम इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के पार्ट में तो पढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, वेव ऐसे चल रही है यार, हाँ ना बोले यार, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, वेव ऐसे चल रही है। वेव में दौड़ता कौन है? एनर्जी। कौन दौड़ता है? उस एनर्जी का एक कंपोनेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, जिसे हम 1.5 2 2.5 महीने पढ़ेंगे। फिर मैग्नेटिक फील्ड है जिनका दोनों को पढ़ेंगे 1.5 2 2.5 महीने, फिर कुछ देर के लिए उनका कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे। रियलिटी में इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पता है कहां से चालू होता है? जहां पे अपन खत्म करके छोड़ देते हैं। अपन असलियत में इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ेंगे, मैग्नेटिक फील्ड पढ़ेंगे, उनका कॉम्बिनेशन को थोड़ा सा पढ़ेंगे एंड में लॉरेंट्स फोर्स के नाम से। किस नाम से? वो आप मुश्किल से मैं तुम्हें 20 मिनट पढ़ाऊंगा, बट रियलिटी में वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है। हायर लेवल की किताबें पढ़ोगे तो लॉरेंट्स फोर्स ही पढ़ाया जाता है। They start chapter from Lorentz force. Reality में तो कॉम्बिनेशन एक साथ अलग एग्जिस्ट करता है कि अलग अलग कॉम्बिनेशन? हम अलग अलग पढ़ते हैं, हमारे 12th के लेवल तक वहीं तक ही, बट बहुत प्रिसाइजली और अच्छे से पढ़ेंगे। तो असली में electric field is a component of energy, is a component of. अब ऐसा समझ कि मान लो मैं इसको वहां से वायर लूं और करंट लगाऊं, तो आपको कुछ इसको क्या महसूस होगा? मान लो मैं इसे 240 वोल्ट का झटका दूं 0.1 सेकंड के लिए, क्या ये 0.1 सेकंड इसके लिए अमूल्य क्षण होंगे?
अरे होंगे नहीं होंगे यार। अब करंट भी तो इलेक्ट्रिक फील्ड ही है, ये तो सुना होगा। अब सोच, जब वो 0.1 सेकंड जो उसके अमूल्य क्षण है, उसके बाद क्षण बचे नहीं बचे ये बात अलग है, बट वो एनर्जी से महसूस हुई, हुई नहीं हुई? नहीं, नहीं हुई तो कराऊं। सबसे बेस्ट चैप्टर मैं पढ़ाता हूं करंट इलेक्ट्रिसिटी, सबसे बेस्ट। कभी भी नहीं फील आए आ जाना, डायरेक्ट फील कराता हूं, मतलब विदाउट एनी टेंशन। इसलिए करंट इलेक्ट्रिसिटी में कोई टेंशन वाली बात, डायरेक्ट फील महसूस हो गया। ठीक। तो जो आप बेसिकली करंट क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आता है, मतलब बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड ने एनर्जी का प्रवाह करा। किसका करा? जब एनर्जी का प्रवाह होता है, यानी कि एनर्जी जब फ्लो करती है तो हमें महसूस होता है। जैसे अपनी ह्यूमन बॉडी में मैंने आपको एग्जांपल लिया, बट हर चीज में मेटल अलग तरीके से बिहेव करता है, कंडक्टर अलग तरीके से बिहेव करेगा, डाइपोल अलग तरीके से बिहेव करेंगे, डायइलेक्ट्रिक अलग तरीके से बिहेव करेंगे। बट कितनी एनर्जी क्रॉस करी, मान लो मैं इसको झटका लगाऊं 5 वोल्ट का और लगाऊं 240 का, किसका अच्छा लगेगा? ये गजड़ा कह रहा है 240 का, मतलब तेरे को 5 वोल्ट का झटका लगाऊं और 240 का लगाऊं, तेरे को 240 का अच्छा लगेगा। वाह रे आइटम, मतलब 240 में ज्यादा एनर्जी बहेगी, 240 में। खैर अपन टाइम पास नहीं करते, ध्यान सुनते हैं। असल में इलेक्ट्रिक फील्ड, जैसे मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस दरवाजे को क्रॉस कर रही है, तो उस एनर्जी के क्या इफेक्ट आएंगे वो बात की बात है, वो अपन बाद में पढ़ेंगे। बट अपन को ये बात समझ में आनी चाहिए कि एनर्जी इंपॉर्टेंट है। जहां से इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस करी है वहां से क्या एनर्जी क्रॉस करी, क्योंकि असल में इलेक्ट्रिक फील्ड है तो एनर्जी का पार्ट ही। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, वेव क्या कैरी करती है? उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का एक पार्ट क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड, और दूसरा क्या है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ रहे हैं ना हम तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस करेगी तो एनर्जी क्रॉस करेगी ना। वो कितनी एनर्जी क्रॉस करेगी ना, इस चीज का मापदंड इलेक्ट्रिक फ्लक्स देता है। कौन देता है? Electric flux. अब कैसे देता है वो मैं आपको समझाता हूं, उसे फील करते हैं थोड़ी सी। मान लो कि यहां पे ये गेट है, इसे हम सरफेस लेते हैं, क्या लेते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आ रही है सीधी, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगी उतनी एनर्जी ज्यादा कम, ज्यादा कम। मतलब क्या ये एनर्जी का count directly proportional to magnitude of electric field है? बोल है कि नहीं है? ओके। अच्छा सोच, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आ रही है, ऐसे की बजाय ऐसे आ रही है, क्या एनर्जी कुछ क्रॉस कर रही है? तो इसे दरवाजे से अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, ऐसे है तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो अभी भी है, पर अभी दरवाजे से क्रॉस, जैसे पूछो एनर्जी पास थ्रू the दरवाजा जीरो, बट अगर ऐसे है कि नहीं यार? हाँ, बात तो सही बोल रहे हो सर आप। सोच में इलेक्ट्रिक फील्ड को ऐसे ऐसे करूंगा, घटेगी एनर्जी बढ़ेगी। हाँ बोल, बात चमकी। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की और दरवाजे की क्या डायरेक्शन है, क्या मैटर करता है? बोल, करता है नहीं करता यार? करता है नहीं करता यार? हाँ यार। अच्छा एक और चीज सोचते हैं, मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे 10 न्यूटन पर कूलम है, एरिया को बड़ा कर दो, एनर्जी बढ़ी घटी, बड़ी घटी, बड़ी घटी, घटी, इलेक्ट्रिक फील्ड उतनी है, इलेक्ट्रिक फील्ड 10 न्यूटन चेंज। मैं आपसे बोलूं 10 newton per coulomb electric field है, इस पोर्शन से ज्यादा एनर्जी निकल रही है या इस पूरे दरवाजे से? पूरे पूरे दरवाजे से, जाहिर सी बात है। एरिया बढ़ाओगे तो नंबर ऑफ लाइंस क्रॉसिंग बढ़ेंगी घटेंगी, और बढ़ेंगी तो एनर्जी, एनर्जी। ये मत सोच कि आपने एरिया बढ़ाया तो इलेक्ट्रिक फील्ड घट गई, इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट रखी है मैंने, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रखी है? इलेक्ट्रिक फील्ड को कांस्टेंट रखो। अब सोचो एरिया बढ़ाओ तो एनर्जी बढ़ेगी घटेगी, बढ़ेगी घटेगी, और इन दोनों के बीच एंगल चेंज करो तभी क्या एनर्जी घटेगी, पक्की बात। मतलब रियलिटी में जो एनर्जी क्रॉस कर रही है वो तीन चीजों पर डिपेंड करती है। One is the magnitude of electric field, second is the area का मैग्नीट्यूड, एंड थर्ड क्या उनके बीच का एंगल। अब सोच देख, मान लो मैंने एरिया ये ले लिया, ये ओपन सरफेस जो मैं समझा रहा था देर से, क्यों मैं एरिया के वेक्टर बारे में समझा रहा था तो आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि it is related to area. मान लो आपका दरवाजा है, भाई साहब बाहर मत देखो पीछे वाले, रेडी, तो जो एरिया, मान लो एरिया वेक्टर, ये एरिया वेक्टर इधर, मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर, तो दोनों के बीच एंगल, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे कर दो तो एंगल चेंज हुआ नहीं हुआ? असलियत में क्या ये डायरेक्टली एंगल बिटवीन ई और ए पे डिपेंड करा? एंगल बिटवीन, अगर ई भी ऐसे एरिया भी ऐसे, तो एंगल कितना? जीरो। तो एनर्जी मैक्सिमम मिनिमम, पक्की बात। तो कॉस लेना चाहिए साइन, सोच के बोल, कॉस साइन। हाँ, मतलब अगर आप बहुत रिलेटिव में सोचो तो क्या लिखोगे, ध्यान सुनते, जो एनर्जी है उसे क्या बोलते हैं वो भी बता दूंगा। क्या वो directly proportional to magnitude of electric field, area का मैग्नीट्यूड, और उनके बीच का कॉस वाला एंगल साइन वाला। अब बताइए डॉट प्रोडक्ट है कि डॉट की क्रॉस, डॉट की क्रॉस, तो लिखा गया E dot A, E dot what is A। इसलिए आपको पहले एरिया वेक्टर पढ़ाया गया है, वरना आपको फील ही नहीं आएगी। मेन चीज तो एरिया वेक्टर है, और ई इलेक्ट्रिक फील्ड है कि वेक्टर, दोनों है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी वेक्टर भी है। यार हाँ ना बोले यार, electric field is a vector quantity, पर दो वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट क्या होता है? मतलब जो चीज हम निकाल रहे हैं वो स्केलर है कि वेक्टर? स्केलर की वेक्टर। उस मैग्नीट्यूड के मापदंड को, यानी कि एनर्जी के मापदंड को बोलते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स। क्या बोलते हैं? इसे डिनोट करते हैं फाई से। किससे? बिल्कुल सेम आप पढ़ोगे इसे, अगर अपन और अच्छे से लिखना चाहे तो ऐसे लिखा जाएगा, फाई बराबर इंटीग्रेशन E डॉट dA। समझ में आया मैंने क्या लिखा यार? हाँ ना बोल। फ्लक्स बराबर इंटीग्रेशन E डॉट, बोल फ्लक्स की यूनिट क्या होगी? Newton per coulomb metre square, यानी कि क्या newton metre square per coulomb. Yes और नो? ऐसे बताता हूं, जब मैग्नेटिज्म में पढ़ोगे तो बिल्कुल डिट्टो सेम पढ़ोगे। आज तो तुम्हें नहीं नहीं लग रहा है बिल्कुल, तब यही चालू करूंगा ईएमआई में सबसे पहली चीज यही जो बोल रहा हूं, मैग्नेटिक फ्लक्स। वहां पे सिर्फ क्या लिखोगे फ्लक्स को? मैग्नेटिक फ्लक्स कहलाएगा integral B dot dA। What is B? इतना ही अंतर होगा। इसलिए एक अच्छे बच्चे को लगेगा ये बार बार, और गधड़े को लगेगा ये बार बार। आपको क्या लगेगा? हाँ ना बोल। पहले जो बोला चमका, सिंपल सा लॉजिक। बेसिकली वही मैग्नेटिज्म में आप पढ़ने वाले हो। किसमें पढ़ने वाले हो? मेरी बातें तेज तो नहीं हो रही? समझ आ रहा है पक्का? सोच लो। इसे अपन इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Electric flux. बोलो स्केलर वेक्टर। अच्छा, पॉजिटिव नेगेटिव या सब कुछ हो सकता है? पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। और अब मैं आपको थोड़ी सी फील कराता हूं कि जब मैंने एरिया वेक्टर को माना था तो पॉजिटिव नेगेटिव मानने का क्या फंडा है। जैसे इधर सुन, मान लो कि ये सरफेस है, सिर्फ समझना फील ऐसे ही थोड़ी सी, एक तुम्हें थोड़ी थोड़ी फील आई, बोल आई नहीं आई। अब इसकी एक और डेफिनेशन दूंगा जो किताबी डेफिनेशन है फील वाली, जो कंडक्टर में बहुत काम करेगी, सिर्फ फील वाली। मान लो एरिया वेक्टर है, ये जो सरफेस है, इस सरफेस पे मान लो मैंने एरिया वेक्टर इधर ले लिया, मान लो इधर लिया एरिया वेक्टर, हो सकता है अंदर ले, पर मान लो कि मैंने तो इधर लिया, मैंने इधर लिया तो इसका मतलब मैंने ये माना कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर से कहां आ रही है उसको मैंने पॉजिटिव माना है, तो जो अंदर से बाहर जाएगी वो, अगर इसने उल्टा एरिया वेक्टर लिया तो इसका मतलब इसने क्या माना है, जो अंदर से बाहर जाएगी वो क्या है, और जो बाहर से अंदर आएगी वो, बात तो एक ही है। इसका आंसर मतलब है पॉजिटिव, तो इसका क्या आना चाहिए, और मतलब तो एक ही है। अरे यार मतलब तो इसीलिए मैं कह रहा था कि ओपन सरफेसेस के लिए एक बार एरिया वेक्टर की डायरेक्शन फिक्स कर लो और फिर उसी पे पूरा स्टिक करो। खैर मैं और फील कराता हूं आपको। एक बात हो, मान लो दरवाजा है, मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो होती हैं, क्या चीज, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, वो बेसिकली एनर्जी को रिप्रेजेंट करती हैं। किसको रिप्रेजेंट करती हैं? मान लो कि इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ा दूं तो लाइंस बढ़ेंगी घटेंगी, बढ़ेंगी घटेंगी। Flux is basically count of number of lines crossing an area. अगर मैं बोलूं कि इस सरफेस से 1000 लाइन निकल रही है, इससे 2000, तो तेरे को क्या पता पड़ जाएगा 2000 से एनर्जी ज्यादा है। इसका मतलब फ्लक्स है क्या? Count of number of lines crossing an, it's a total imagination. Why? Electric field किसी ने देखी क्या? हमने उसको लाइन से रिप्रेजेंट करा है, फिर हम उसकी एनर्जी को इमेजिन कर रहे हैं फ्लक्स से। किससे? अब मैं उसकी और फील वाली डेफिनेशन दे रहा हूं जो आपको कंडक्टर्स में आगे काम आएगी कि फ्लक्स is basically nothing. ये कोई किताबी डेफिनेशन नहीं है, it's a field definition कि flux is nothing but basically it is count of number of lines, it is basically crossing an area, crossing an, क्या मेरी बात क्लियर है? क्रॉसिंग एन बेसिकली वो काउंट देता है, जितना ज्यादा काउंट होगा क्या उतनी ज्यादा एनर्जी होगी। इसमें कोई शक वाली बात? क्या कुछ कुछ बात घुसी है? क्या इलेक्ट्रिक फ्लक्स को बेसिक बात आप जाने हो? अब इसमें अब सवाल करेंगे अपन बहुत सारे कि बताओ इतना फ्लक्स कितना निकला, इसमें से फ्लक्स कितना निकला, इसमें से फ्लक्स कितना निकला, इंटीग्रेशन ये वो बहुत सारी चीजें। पहले से उतारो और जो लिखा रहा हूं लिख। इलेक्ट्रिक फ्लक्स पहले डेफिनेशन लिखाऊं क्या? और अजो मरा पहले लिख लो, लिखाना क्या है इसमें, लिखो पहले फिर लिखाता हूं। यार कानपुर मत लेना, खड़गपुर मत लेना, दोनों वीराने में बिल्कुल है ना। गुवाहाटी मत ले लेना, सारे नक्सलाइट एरिया है। नहीं, उन्होंने तो खुद को देखते हुए लिया था। देखो बॉम्बे में क्या है ना, बॉम्बे की लड़कियां तुम्हें घास नहीं डालेंगी। बॉम्बे में बहुत टैलेंटेड लोग होते हैं ना ऑलरेडी। आईआईटी दिल्ली में आईआईटी की इंपॉर्टेंस है। आईआईटी बॉम्बे में बोलोगे I am from IIT Bombay तो हाँ ठीक ही होगा, but if you IIT Delhi में बोलोगे ना I am from IIT और आईआईटी दिल्ली, तो there is ज्यादा इंपॉर्टेंस है। पास में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन डिजाइनिंग है, तो मतलब अच्छी इंपॉर्टेंस होती है। कई लोग सपने देखने लगे यार, कई लोग सोच रहे हैं साला कुछ होगा नहीं होगा, चाय की थड़ी तो लगा ही लेंगे बाहर।
बीएचयू में तो क्या है ना, गर्ल्स कॉलेज अलग था, वुमेन्स कॉलेज अलग था, तो मतलब कोई दिक्कत नहीं थी एकदम, वहां पे कोई टेंशन नहीं था, मतलब ऐसा अच्छा माहौल था, सब लोग भाईचारे से रहते थे। यार तुम लोग भटकाते हो साले, ये क्या बात है साले यार। एक electric flux is basically count of number of lines. Electric flux is basically count of number of lines. Electric flux is basically count of number of lines crossing an area. Electric flux is basically count of number of lines crossing an area. इसे भी नीचे लिख लें। इलेक्ट्रिक फ्लक्स से हम अंदाजा लगा सकते हैं energy crossed through an area. Electric flux से हम अंदाजा लगा सकते हैं energy cross through an area. बोलो क्लियर? एक सिंपल सा सवाल पूछता हूं, गलत मत करना। देखो इधर सुन, बिल्कुल सिंपल सिंपल सवाल से स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड E not, ये सरफेस का रेडियस are, ये एंगल 37, फ्लक्स बताओ। बिल्कुल सिंपल, ओरली बोल सकते हो, जल्दी बोलो। क्या फ्लक्स is basically, अब फ्लक्स ही निकालना है आज। E dot D A, E यहां पे कांस्टेंट है, कोई बुराई, तो क्या E dot A लिख लें? ई कितना? E not, area कितना, एंगल कितना, कॉस। बोल सही है गलत है? सही है गलत है? गलत है। Area vector perpendicular to the surface होता है। एंगल 37 है, 53 है। छोटी छोटी गलती मत करो, इसलिए सवाल कराया है। Area vector is always perpendicular to the surface. तो एंगल 37 है कि 53 है? गलती करो गायब हो जाओगे। एंगल 37 है कि 53 है? 53 है भाई साहब, सो मत, गलती मत करो। 37 नहीं है, 53 है, इसलिए सवाल कराया है। छोटी छोटी गलतियां लिखते चलो। हाँ, और देख, पंछी बन उड़त फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूं दुनिया के चमन में। होए पंछी बन उड़त फिरूं मस्त गगन में।
जल्दी करो भाई, बेसिक बेसिक सवाल है। E not 45 degree, बोलो flux, flux this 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 zero क्यों? E naught pi r square by √2 नहीं है। एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड में एंगल, एरिया वेक्टर तो परपेंडिकुलर है, फ्लक्स कितना हुआ? सो मत, बेसिक बेसिक इलस्ट्रेशन है, हाँ ना बोल। अब ये सवाल इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए भी है, मैग्नेटिक फील्ड के लिए भी है। जब मैग्नेटिक फ्लक्स पढ़ते हैं तो बी लिख दो, उसमें कौन सी खास बात? कोई खास बात, हाँ ना बोलना पड़ेगा। और सुन, अच्छा भाई बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत मजा आया, वाह वाह। और सुन, क्या नाम है तेरा घर का? घर का शुभी, अच्छा नाम है <laughs> यार। अच्छा, सबका नाम मेरे जैसे गंदा थोड़ी होता है। My home name is standard, you know, Monty is a standard name, you know. पढ़ाई करनी थी यार। अब देख क्या है कि अपन थोड़ा और ठीक ठाक सवाल करते हैं। मान लो मैं एक क्यूब ले लूं, थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं, आ जाओ, क्यूब लो, आ जाओ भाई, क्यूब लो, ये देख क्यूब ले लो और बोलो कि इलेक्ट्रिक फील्ड है E not I cap, कितनी है? Cube, side A, flux through cube. पूछा गया है flux through cube, electric field है E बराबर E not I cap. सोच समझ के बोलना। एक मिनट, मुंडी सवाल कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं बोलेगा, मुंडी सवाल है, it's a मुंडी क्वेश्चन, ना डिस्कस करना है ना कुछ करना है, बात नहीं। अरे भाई साहब बात नहीं, कोई बात नहीं करेगा, ऑप्शन दे रहा हूं, कोई बोलेगा भी नहीं आंसर। आपके सामने सवाल ये ऑप्शंस दे रहा हूं, ध्यान सुने और मन में रखने।
मन में बिल्कुल डिस्कस नहीं करना, आपस में बोलना नहीं है, कसम है तुम्हें आईआईटी की, बिल्कुल एग्जाम की तरह। हंस रहा है कसम आईआईटी की देने में, देनी किसने, कसम खा के क्या फायदा, मल्टीपल नहीं, सिंगल कैरेक्टर। पीछे मुंडी नीचे भाई साहब, सेकंड लास्ट रो, नीचे करो मुंडी। अनीता देखना नहीं है, बसंती, चंपा, डॉली, बहुत बढ़िया। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, सभी ऑप्शंस का आप सम्मान करते हैं। क्या आंसर है? एक मिनट, अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो चार सरफेसेस तो जीरो हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे चार कौन कौन सरफेस जीरो? मेरे ऐसे ये वाली जो सरफेस है इसका एरिया वेक्टर इधर है और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, एंगल 90 तो ऊपर वाली, इधर वाली, इधर वाली, क्या ये चारों जीरो है? मुझे लगा नहीं तो मैं आया, आया नहीं आया। ओके, ये क्लोज सरफेस है, ओपन, क्लोज ओपन। अच्छा, इस क्लोज सरफेस का, इस वाली सरफेस का एरिया वेक्टर किधर है? एरिया वेक्टर एंगल कितना? 180। कितना? यानी कि इससे फ्लक्स कितना हुआ? E not minus के साथ कि प्लस के साथ। अच्छा, इसका एरिया वेक्टर किधर है? क्या आपने सिखाया गया है कि for close surfaces consider outward normal as area vector? इसीलिए सिखाया था कि आप सवाल कर पाओ। अब एंगल, इससे फ्लक्स ई not, net कितना? जीरो की 2 ई नॉट है इस पर, जीरो। आंसर जीरो है।
सर लेकिन इसकी डायरेक्शन अपोजिट है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा।
कहां प्लस हुआ?
फिर cos phi minus
अरे फ्लक्स के साथ ही डायरेक्शन थोड़ी होती है फ्लक्स की। माइनस आया ना, ये क्या आया? माइनस की प्लस, और ये क्या आया? फ्लक्स स्केलर है वेक्टर। चुपचाप जोड़ दो। एक मिनट, लॉजिकली सुन। Flux is basically count of crossing and. अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो क्यूब में जितनी लाइन घुसी उतनी ही बाहर। तो अगर घुसने को पॉजिटिव माना है तो निकलने को, मेरे को क्या सिखाना है, ध्यान सुनना। अब सुनना, ये तो मैंने तेरे को फील करके बताया गणित के साथ, पर तेरे को एक चीज कॉमन सेंस समझ में आनी चाहिए। क्या सुन, मैं बोलता है स्फीयर है, ध्यान सुनना प्लीज, स्फीयर है और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे हैं constant, net flux through the sphere, net flux through the sphere, logic बोल, जितनी घुसेंगी, flux is basically count of number of lines crossing and, तो जितनी घुसी उतनी, इसीलिए मैंने पूरा गणित से भी करके बताया, इसीलिए कि असलियत में ध्यान से देखो तो flux is basically count of number of lines. अगर मैं पूरी की पूरी क्लोज सरफेस ले रहा हूं, क्या ले रहा हूं? क्लोज, और कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड ले ली मैंने मान लो, तो जितनी लाइंस अंदर घुसी उतनी बाहर निकली, जितनी घुसी उतनी बाहर निकली, तो ये हुआ जो मैं आपको कह रहा हूं। तो इससे अभी भी कुल मिला के फ्लक्स कितना हुआ? Finite, zero. कोई कंफ्यूजन हो बेझिझक पूछो, बेझिझक, शर्माओ नहीं, क्योंकि अब मैं और अच्छे लेसन कराऊंगा इसके। आ जाओ,
सर अगर एरिया वेक्टर की डायरेक्शन अपन ने इधर लिया है,
आउटवर्ड नॉर्मल लेते हैं, मैं बता चुका हूं।
हाँ, आउटवर्ड तो फिक्स हो गई, तो अगर इसके अपोजिट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तो उसकी डायरेक्शन नेगेटिव लेंगे उसके लिए।
इधर है इलेक्ट्रिक फील्ड तो 180 डिग्री एंगल, तो माइनस आया।
हाँ, और एरिया वेक्टर इधर हाँ, तो 180 डिग्री। तो लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन भी तो इसके लिए अपोजिट है,
कहां अपोजिट है? ई not I cap है, कैसे अपोजिट है? इलेक्ट्रिक फील्ड तो कांस्टेंट है, ई not I cap,
तो लेकिन एरिया वेक्टर तो इस तरफ है,
तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी चेंज कर दूं,
तो इसके लिए नेगेटिव हो जाएगा ना, अपोजिट तो है।
ये दो आइटम है क्या बिल्कुल ही। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किधर है? किधर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन? राइट है कि लेफ्ट है? राइट है कि लेफ्ट है? अच्छे सुनते हो समझ आएगा कंफर्म। किधर है, राइट की लेफ्ट? राइट। एरिया वेक्टर किधर है? हम छोड़ूंगा नहीं जब तक तू समझेगी नहीं और हंसेगी नहीं। इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है इधर? राइट। एरिया वेक्टर किधर है? एंगल कितना? अरे बात नहीं राम। एरिया वेक्टर किधर है? लेफ्ट। आउटवर्ड नॉर्मल, कौन सा नॉर्मल? Outward normal.
और इलेक्ट्रिक फील्ड किधर? Right. E naught I cap थोड़ी चेंज हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है कि वेरिएबल? अगर मैं कोई भी फेस इधर ले रहा हूं तो इस वाले, अगर ये वाला फेस ले रहा हूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है? उधर। तो E naught I cap, E naught, और एरिया किधर है? इधर। तो एंगल कितना? 180। अब बोल, पक्का सोच ले, देख शर्मा मत, मैं तेरा अपना हूं, बोल जल्दी बोल, समझ आया ना? और किसी डाउट? गेंडो मैं तुम्हारा नहीं हूं यार। एक बात है प्लीज, क्या किसी को कोई डाउट है? शर्माओ मत क्योंकि फील वाला पोर्शन। हाँ बोल। क्लोज में हमेशा जीरो आएगा, कब नहीं आएगा वो भी अभी बताऊंगा। अरे इसने पूछा क्या क्लोज में हमेशा जीरो आएगा? जैसे मान लेते एक सवाल पूछता है, इसने पूछ लिया तो देख इधर, हालांकि बाद में आएगा, सुन। मान लो पॉइंट चार्ज ले लो क्यू, बोलो क्लियर? क्या ले लो पॉइंट चार्ज क्यू, इसके आउटसाइड में एक सरफेस ले लो कोई भी क्लोज। मैंने क्यू तुम्हें सिखाया, इसका लॉजिक तुम्हें समझ में आएगा अभी। ये क्यू, ये क्लोज सरफेस, इस सरफेस पे हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड सेम अलग अलग, तो net flux zero, non zero, zero. अब एक सुन ले मेरी बात, इसलिए मैं कह रहा हूं इस लॉजिक को समझो मैं कह रहा हूं। अरे पहले मैं सुन ले, तेरे को फील आ जाएगी अपने आप, चिंता करे तुम। मान लो इससे 100 लाइन निकली, इसमें 100 गिरी, निकली कितनी? ऐसा नहीं कि कांस्टेंट होगा तभी ऐसा होगा, ऐसा जरूरी नहीं। Flux is basically count of number of lines. क्या चीज? कंफ्यूजन होना बिल्कुल एकदम, इसलिए कह रहा हूं उसे फील करो, वरना गणित से हमेशा नहीं पकड़ सकते उसको। गणित से तो मैंने आपको एक इलस्ट्रेशन करके बताया, इन वाले इलस्ट्रेशन में आपको गणित से करके बताऊंगा, ये जरूरी करके बता दूंगा। हालांकि चिंता मत कर, एक दो लेक्चर बाद तू चाहेगा तो मुझे कोई उसमें इशू नहीं है, उस स्टेज तक अगर अपन आ जाएंगे। अब बच्चे लोग सर ये क्या बात हुई, इलेक्ट्रिक फील्ड तो अलग अलग है। अब ध्यान सुनना, तेरे फील आएगी थोड़ी सी अगर मेरी बात को ध्यान सुनेगा तो जीरो क्यों आएगा। देख इधर देख आंटी, या देख इधर देख, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर E1, इधर देख E2, कहां ज्यादा है? लॉजिकली बोलना यार, E1 E2 यार, अब E1 E2 यार, ओके। यहां पे नॉर्मल वेक्टर ऐसे, यहां पे नॉर्मल वेक्टर ऐसे, बता कहां पे पॉजिटिव आएगा?
और यहां बोल आएगा, बोल चमका एकदम यार, आवाज नहीं, हाँ ना बोल यार, बोल चमका एकदम यार, हाँ मतलब यहां आएगा नेगेटिव और यहां आएगा, कटेगा तो सही, कटेगा जुड़ेगा, पर इलेक्ट्रिक फील्ड तो अलग अलग है, पर एरिया भी अलग अलग है। सोच देख, यहां पे जो एरिया है <clears throat> और यहां पे जो एरिया है, कहां वाला ज्यादा है? और इलेक्ट्रिक फील्ड कम है, यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड पर एरिया तो क्या जीरो हो सकते हैं? अरे हो सकते नहीं हो सकते? होते हैं हमेशा, होंगे वो हमेशा ऐसे जीरो। ऐसा नहीं कि नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है तो ऐसा नहीं हो सकता, हो सकता है। कई केसेस ऐसे भी होंगे जिनमें नहीं होगा ऐसा, ऐसा नहीं होगा, ये कोई जरूरी नहीं। ध्यान सुनना फिर कैसे, पहले तो कुछ कुछ लॉजिक समझ में आया क्या? असलियत में flux is basically count of number of lines crossing and, एक मिनट, क्या मेरी बातें थोड़ी ज्यादा विचित्र लग रही हैं? कुछ ही लोगों की आवाज आई, मैं और एलेबरेट कर सकता हूं? यस सर, कई लोग सोच रहे पता नहीं उठ रहा, यस बोले नो बोले, हटा, कुछ कुछ बात घुसी है। Flux is basically count of crossing and, पक्की बात। मैं फिर कह रहा हूं ये पुरानी चीजों से रिलेटेड नई चीजें हैं जो देखी भी नहीं है कभी, ना सुनी है तुमने, इसलिए तुम्हारे लिए नया है सब कुछ। अब सुन, इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा ही जीरो आएगा, ये भी जरूरी नहीं है। देख कैसे, एक बार सोचना लॉजिकली, मैं तेरे को बताऊंगा, हालांकि इसी को अपन बाद में गॉस लॉ में ले जाएंगे। सोच, यहां पे चार्ज क्यों रखा हुआ हो, सोच के देखना, सिर्फ सोच के देखना। मैं कह रहा हूं यहां पे रखा हुआ हो क्यों, अनसिमेट्रिकली, सोच के देखना सिर्फ कितना आएगा वो बाद में निकलवाऊंगा। सोच के देख, लाइंस निकाल इससे, सोच हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड है कि नहीं है, जीरो आएगा फ्लक्स हर जगह। देख नॉर्मल वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में एंगल 90 से छोटा है, अरे है कि नहीं है? तो फ्लक्स जीरो आएगा, नेगेटिव पॉजिटिव, नेगेटिव पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव आएगा। अगर आप चार्ज अंदर रख दो, कहां रख दो, तो बोल फ्लक्स आएगा नहीं आएगा? पर बाहर रखो तो, बाहर रखो तो, यही तो गॉस लॉ का बेस होगा बाद में, अभी आज नहीं पढ़ा रहा, तेरे को फील करा दूंगा गॉस लॉ को भी अच्छे से, बिल्कुल ढंग से एकदम, अगर तूने मेरी बातें बहुत ध्यान सुनी तो। सोच के देख फ्लक्स कब आया, जब चार्ज अंदर रखा या बाहर? अंदर बाहर, बाहर रखा होगा तो फ्लक्स, क्योंकि जितनी एनर्जी घुसी उतनी। पक्की बात यार, हाँ ना बोलना पड़ेगा भाई, सोच ले। खैर उसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। क्या मेरी बातों की थोड़ी थोड़ी फीलिंग आई है? मुझे कुछ अच्छा सवाल कराना था, अभी मैं इस चार्ज वार्ज की चर्चा में नहीं जा रहा हूं, ये तो मुझे आंटी ले गई थी।
अब बढ़िया सवाल एक और, यह देख कि हाँ बड़े इलस्ट्रेशन देखा देख होगा, बता देंगे, चिंता मत। मान लो एक तो अच्छा ही बात है, तुम घर पे तो ऐसी बातें नहीं बताते ना, हमारे सर ऐसी ऐसी बातें करते हैं घर पे, ऐसी बातें मैं भी नहीं बताता, नहीं मैं नहीं बताता। मैं तो कोई मेरे से पूछता है, कोई मेरे से बोलता कोटा में बच्चे बिगड़े हुए होते हैं, मैंने कहा हमारे यहाँ के बच्चे देखो आप, साला इतने एक ट्रेन में मिल गया था मेरे को, मैंने इतनी बड़ाई करी ना, वो तो अच्छा ऐसे होता, हमने तो सुना था कोटा में बहुत खराब माहौल है, बच्चे बिगड़ जाते हैं। मैंने कहा क्या बात कर रहे हो, सुबह आते हैं तब प्रार्थना करते हैं, जाते हैं तब प्रार्थना करते हैं, सब टीचरों के पैर छूते हैं, हाँ, शपथ लेते हैं, लड़कियों दूर दूर तक लड़की नहीं देखते, क्या बात कर रहे हो आप। <laughs> पढ़ तो लो। मान लो कि वो अपना क्यूब है जो अपन अभी तक पढ़ते हुए आए थे, पर अब मैं इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ी सी अलग ले रहा हूं, मतलब वो अच्छा वो electric field combination of charges से बनी है, तो वो कुछ भी हो सकती है। मतलब मैं वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड ले रहा हूं, कैसे ले रहा हूं, है ना, ये क्यूब लिया और मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड क्या ली, ध्यान से देख लो। मान लो कि यहां से ये दूरी है ए, या एल ले लो, और क्यूब की साइड ले लो ए, और इलेक्ट्रिक फील्ड ले लो E naught x I cap, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है ये वेरिएबल। अब फ्लक्स जीरो हो ये जरूरी कर, find flux through the cube.
Sir कोई सरफेस मतलब कोई क्लोज ही अगर इरेगुलर सरफेस हो उसका अगर एकदम अगर बाहर रखा जाए तब।
अभी बताऊंगा ना, अभी गांव बसाए लुट रहे पहले आ गए, चिंता मत कर, सब कराऊंगा, पहले इसे कर ले। आपने ट्राई कर लिया हो तो मैं बताऊं, E naught A cube is correct, कई लोगों ने निकाल लिया, शाबाश, E naught A cube is correct. सब लोग ट्राई करो, तुम कर सकते हो, इंटीग्रेशन की जरूरत नहीं है। आंटी हाँ भाई, E naught A cube is correct, try करो ट्राई करो।
हाँ चलो भाई, should I explain? अच्छा पहले बताओ, इलेक्ट्रिक फील्ड है कौन सी डायरेक्शन में? कांस्टेंट है, वेरिएबल? एक्स के साथ वेरी कर रही है, पर चार सरफेसेस तो पक्का जीरो है। कौन कौन सी चार? ये, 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 ये। क्या इसमें तो ई और ए में एंगल ही 90 है। अगर ये वाली सरफेस लोगे तो एरिया इधर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, क्या angle is 90? Angle is, तो जाहिर सी बात है जीरो है, कोई कष्ट वाली बात, तो उसको लेने का कोई मतलब। ऐसे ही ये वाली भी जीरो, ये वाली भी जीरो, ये वाली भी जीरो। सबने बोला ठीक, मैंने भी बोला। और देख ध्यान से, बची ये वाली स्पेस, इस वाली फेस के लिए देखो, इस वाली पूरी फेस के लिए, मतलब ये वाली के लिए एक्स कांस्टेंट है, वेरिएबल, सोच के बोलना कितना एल। क्या इस पूरी फेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है, वेरिएबल? क्योंकि एक्स कांस्टेंट है यार, और एक्स है कितना, तो क्या इस फेस के electric field E naught L कितनी? देख ढंग से करते हैं, ढंग से करते हैं। मतलब इस पूरे फेस के लिए देख इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है, E not L. यार चमका नहीं यार। अच्छा एरिया वेक्टर किधर? पीछे। एंगल कितना? 180। बोल फ्लक्स कितना लिखूं है? Minus E naught L A square. बोल चमका नहीं चमका? अरे चमका नहीं चमका? बहुत बढ़िया। इधर वाले फेस पे आ जा, इस वाले फेस पे, इस वाले फेस के लिए एक्स कितना? आवाज नहीं आई। एक्स कितना? पीछे से आवाज नहीं आ रही। बोल ए प्लस, कोई बुराई, ए प्लस एल, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी? E naught A plus L. क्या सही तो है? क्या एरिया वेक्टर भी इधर ही है? एंगल कितना? एंगल कितना? Flux E naught A plus L into A square. Finite में दोनों को घटा दो, कोई बुराई वाली बात, घटाओगे तो E naught A plus L into A square minus E naught L A square. E naught L A square नहीं, E not L A square को क्या बचा? E naught A cube. Net flux आया ई not a cube. अरे कितना आया? E not A cube. कोई कष्ट वाली बात, कोई दिक्कत वाली बात? मुझे ऐसा क्यों लगा? मुझे अकेले को ही समझ आया। पक्की बात, सोच ले और देख। फिर हालांकि मैं इसका टिपिकल इलस्ट्रेशन भी और कराऊंगा। एक होमवर्क के लिए टिपिकल इलस्ट्रेशन दूं, इंटीग्रेशन वाला, देखना मत कहीं से, बस ट्राई करना। एक घर के लिए typical illustration, it's a tough question.
कई लोग तो उतारते ही नहीं इस चक्कर में। चार्ज क्यू, इधर एक चार्ज क्यू है, उससे ए दूरी पे एक आर रेडियस की डिस्क रखी है। क्या रखी है? डिस्क। क्या इस चार्ज क्यू से यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड है? तो क्या इस डिस्क से फ्लक्स भी है? बोल है कि नहीं है? सवाल यही है। Find out the flux through the disc. Homework.